आपने ये बात जरूर किसी ना किसी से सुनी होगी कि अगर आपके पेट पर ज़्यादा फैट है तो आपको पेट को ज़्यादा ट्रेन करना चाहिए या अगर आपके थाई पर फैट है तो आपको थाई को ज़्यादा ट्रेन करना चाहिए लेकिन मैं आपको बदाता हूँ बोड़ी फैट लूज करती है तो पूरी बोड़ी में से equally fat लूज करती है क्योंकि हमारी बोड़ी जो fat को breakdown करती है fat cells में और fat cells blood stream में जाते हैं तो वो fat cells कहीं से भी body के किसी भी part से आ सकते हैं ना कि उसी एरिये से जिस एरिये को आप ज़्यादा train कर रहे हैं इसलिए आप समार्टली वर्क कीजिए ऐसा expect मत कीजिए अगर किसी बोड़ी पार्ट को ज़्यादा train करेगे तो वहां की fat जल्दी लोज हो जाएगी ऐसा नहीं होता आप अपनी डाइट अच्छी रखी और अपने हर एक बोड़ी पार्ट को equally हफते में